स्टार्ट है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुखदेव kamboj और आपका फिर से स्वागत है kamboj learning vlogs में, जहां आप सीखते हैं नई नई चीज़ें। और आज हम आपके लिए एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के आए हैं। जैसे कि हमारे बच्चे जो फ़ोन के अंदर बिजी रहते हैं तो उनको कुछ अ-, अच्छी सी गेम्स आप खिला सकते हैं घर पे, ताकि उनका दिमाग जो है वर्किंग में आए, एक्टिव हो, ताकि आजकल जो बच्चे डल होते जा रहे हैं दिनों दिन, अम, क्योंकि इसका कारण जो है फ़ोन है, हमारे टीवी है, तो उनसे दूर रख करके कुछ इस तरीके के गेम्स आप उनको खिला सकते हैं। तो चलिए आज के ब्लॉग की शुरुआत करते हैं। बहुत छोटा सा ब्लॉग होने वाला है, छोटे बच्चे हमारे साथ, इनको बुलाएंगे। एक रिडल है हमारे पास, तो देखिए कैसे सॉल्व करते हैं इसको। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमारी क्लास जो है आज की ओवर हो चुकी है, कुछ बच्चे हमारे पास रुक गए हैं। ये लोकेश हैं, आनंद है, वो श्रेया हैं और ये सुमित है। तो इनके साथ एक दिमागी कसरत का एक छोटी सी रिडल है हमने जो बोर्ड पर ड्रॉ कर रखी है, बहुत आसान है। तो देखते हैं कितने बच्चे इसको सॉल्व कर पाते हैं। सबसे पहले हम बुलाएंगे आनंद कुमार को। आइए आनंद कुमार जी, ये सबसे हमारे छोटे खिलाड़ी हैं। और आपको करना क्या है, इसका जैसे मैचिंग करवानी है कि वन से वन को मैच करवाना है, टू से टू को, थ्री से थ्री को, इस तरीके से, जैसे आप छोटी क्लास में करते थे। लेकिन शर्त यह है कि कोई भी लाइन दूसरे को कट नहीं होनी चाहिए। तो चलिए शुरू कीजिए।
Okay sir.
अब टू तो चला गया,
Yes sir.
अभी क्या करेंगे?
Hmm. Hero.
अरे काट दिए, काट दिए तो फेल हो गया। दोबारा ट्राई करना चाहेंगे?
Yes sir.
एक बार फिर इरेज कीजिए इसको।
वहीं से आप।
Yes sir.
थोड़ा सा दिमागी कसरत इसमें होगी, ज़्यादा नहीं। बस शर्त यही है कि किसी मैच करवाते समय कोई लाइन काटनी नहीं चाहिए दूसरे को। देखते हैं हमारा बच्चा क्या कर रहा है, कैसे ये इसको सॉल्व कर पाएगा। ये आपका लास्ट चांस है अनंत कुमार जी, फिर अगले स्टूडेंट को हम बुलाएंगे।
सर नहीं हो पा रहा।
नहीं हो पा रहा है तो चलिए अगला स्टूडेंट मैं बुलाऊंगा सुमित को। सुमित जी आइए, इसको रब कीजिए पहले, इसको साफ कर दीजिए, साफ कर दीजिए, साफ कर दीजिए, जल्दी से कीजिए।
बाकी ज़्यादा मुश्किल नहीं है ये, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है। तभी फ़ोन पे भी आप थोड़ा क्विज सॉल्व किया कीजिए ताकि आपका दिमाग थोड़ा खुले, है ना?
Yes sir.
हम्म चलिए देखते हैं सुमित कुमार क्या करते हैं। नंबर से नंबर मैच करवाना है, बहुत इजी है। वेरी गुड, देखिए कितना इजी था ये, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे ट्विस्ट था कि आप इसको थोड़ा सा घुमा के लाना था। बहुत बहुत बढ़िया किया है अनंत कुमार, देखे हैं कैसे किया है? देखो सुमित ने बहुत अच्छा किया है।
सर मुझको नहीं आता।
चलिए एक रिडल और उस पर काम करेंगे, ठीक है, वो भी आपको सॉल्व करना है।
ठीक है सर।
चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों एक और रिडल हमने यहाँ पे ड्रॉ की है हमारे बोर्ड पे, जैसे भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे एरो से बनाया है हमने सिक्स और बीच में प्लस बनाया है, फिर फोर बनाया है, इज इक्वल टू फोर। तो करना क्या है, एक एरो को आपको शिफ्ट करना है और ये इक्वेशन को जो है सही साबित करना है आपको, ठीक है। आप एक एरो को कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। तो हम इसके लिए बुलाएंगे हमारे लोकेश को, तो देखते हैं ये कितना कर पाते हैं। आपको सिर्फ एक एरो को शिफ्ट करना है और इस इक्वेशन को, हाँ एक ही एरो को,
सर कितनी चांस मिले? सर कितनी चांस मिलेगी? कितने चांस मिलेंगे?
चांस तो आप कोई बात नहीं, आप एक चांस तो लीजिए, कम से कम जो दिमाग में आ रहा है वो तो कीजिए। हाँ, जो एरो आप हटा रहे हो वो कहीं लगाना भी है। तो इन्होंने बीच का एरो हटा करके ये यहाँ पे लगा दिया, तो हमारा क्या बन गया, zero plus four is equal to four. बिल्कुल सही है ये आंसर। तो अब मैं आपको बता देता हूं, इसके दो और आंसर हैं, वो भी आपको बताने हैं।
दो और आंसर।
हम्म, इसको पहले वाली स्टेज में दोबारा लिखिए, इसको फिर से वैसा ही एरो इसको ड्रॉ कर दीजिए जैसे पहले किया हुआ था। दूसरा आ रहा है आपके दिमाग में?
सर
ट्राई कीजिए थोड़ा सा। एक इन्होंने बनाया zero plus four is equal to four, जो सीधा सीधा दिख रहा था, तो ये इनके दिमाग में जल्दी से आ गया। चलिए श्रेया जी आइए, श्रेया को आने दीजिए।
आपको एक एरो शिफ्ट करना है सिर्फ, आप कहीं पे भी लगा सकते हैं उस एरो को, कहीं पे भी।
सर हमें प्रूफ फोर ही करना है, ये आंसर फोर ही।
नहीं, जरूरी नहीं है, एक एरो को शिफ्ट करना है आपको और कुछ भी आप कर सकते हो उसकी जगह।
माइनस कर सकते हैं यार इतना।
वेरी गुड, एक सॉल्यूशन और हमको मिल गया जो श्रेया बेटी ने हमको दिया कि एट नहीं, एक आपने एक हटाया ना उन्हें, एक
दो सर सर दो स्ट्रांग दो
एक हटाया और उसकी जगह पे वो लगाया।
देखिए एक एरो वहां से हटा करके वहां लगाया है, तो eight minus four is equal to क्या हो गया, फोर हो गया। वेरी गुड, बहुत अच्छे। एक सॉल्यूशन इसका और है, बताइए और कौन ट्राई करना चाहेगा?
लास्ट में।
दी पानी ये पानी पानी पानी।
तो दोस्तों इसके, इस रिडल के हमने दो सॉल्यूशन देख लिए हैं। थर्ड सॉल्यूशन छोटे बच्चों से नहीं हो पाया तो हमारे साथ जुड़ चुके हैं क्लास सेवन्थ के बच्चे, तो उनमें से एक बच्चे को बुलाया मैंने, तो चलिए देखते हैं कि वो कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। अंश कुमार है हमारे साथ क्लास सेवन्थ के, तो देखते हैं कि उनका दिमाग कितना है। दो सॉल्यूशन मैं इनको बता चुका हूँ ऑलरेडी, तो तीसरा सॉल्यूशन इनको खोजने के लिए बोला गया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो हमारी रिडल बिल्कुल पहले जैसी स्टेज के अंदर आ गई है। तो यहाँ पे अंश कुमार को बुलाएंगे, तो वो देखते हैं क्या कमाल कर पाते हैं, इसका सॉल्यूशन कुछ और कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। आइए अंश कुमार जी, दो सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिए हैं, तो उससे थर्ड सॉल्यूशन जो आपको देखना है, इस इक्वेशन को सिर्फ एक एरो खिसकाना है और इस इक्वेशन को बिल्कुल सही बना देना है। तो चलिए,
ये लाइन पहले मिटा देंगे हम। हम्म,
ठीक है, ये बन गया फाइव, और ये लाइन कहाँ लगाएंगे?
और और ये ये लाइन यहाँ पे लगा देंगे।
बहुत बढ़िया, ये इसका लास्ट सॉल्यूशन था दोस्तों कि वो लाइन हटा करके वहां बन जाएगा फाइव, फिर फोर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।